Hello everyone, welcome to go for agriculture. My name is Abhishek और आज के लेक्चर नंबर थ्री ऑफ horticulture में हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही important topic of the horticulture, that is soil compaction. So lecture में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बोलना चाहूँगा कि अगर आपको हमारी कोई भी लेक्चर की पीडीएफ डाउनलोड करनी है, नोट्स डाउनलोड करना है, तो आप हमारे Telegram channel go for agriculture से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप हमारे डिफरेंट कोर्सेज और नोट्स के लिए हमारे website that is W W W dot go for agriculture dot com वहाँ पे भी इनरोल कर सकते हैं। सो गाइस डोंट या फिर कह सकते हैं कि so guys let's start the video. Time बर्बाद नहीं करते हैं और स्टार्ट करते हैं अपने आज के टॉपिक को, that is soil compaction. So ये जो टर्म है ना, बहुत ही एक नॉर्मल टर्म है, that is soil compaction. इसका हिंदी मतलब अगर हम बात करें या हिंदी में अगर समझाया जाए इसको, तो सॉइल का कॉम्पैक्ट हो जाना, कॉम्पैक्ट मतलब हार्ड हो जाना, ठीक है। अब सॉइल हार्ड किस तरीके से हो सकता है? ओवर ड्राई सॉइल है तो भी हार्ड हो सकता है, ओवर प्रेशराइज्ड सॉइल है यानी बहुत ज़्यादा चारों तरफ से सॉइल के ऊपर प्रेशर है तो भी सॉइल कॉम्पैक्ट हो सकता है, ठीक है। तो ये हमारे लिए फिर सॉइल का हार्ड हो जाना क्यों इतना इंपॉर्टेंट है या फिर इस पे ध्यान देना क्यों इतना इंपॉर्टेंट है? Because it is the major cause for the death और decline of the mature trees, ठीक है। अब इसी में हमें एफर्ट लगाना है कि soil compaction जितना भी कम हो पाए हम उन सारी चीज़ों पे ध्यान दें, ठीक है, क्योंकि ये एक सीरियस थ्रेट है for the good soil structure. अगर सॉइल कॉम्पैक्ट है तो हमारा सॉइल स्ट्रक्चर जो है वो बहुत अच्छा नहीं होगा, या फिर कह सकते हैं कि हमारा सॉइल स्ट्रक्चर डैमेज हो सकता है, ठीक है। अब देखिए सॉइल के जो पार्टिकल्स हैं सारे सेम साइज के तो है नहीं। लेट सपोज ये एक सॉइल का पार्टिकल हो गया, दूसरा सॉइल का पार्टिकल हो गया, तीसरा पार्टिकल हो गया, चौथा पार्टिकल इतना बड़ा है, पांचवा पार्टिकल ऐसा है, छठा पार्टिकल ऐसा है, सातवां पार्टिकल इस तरीके का है, आठवां, नौवां। तो आप अगर ध्यान दो, अगर मैं इस सॉइल पे ऊपर से प्रेशर लगाऊं या फिर मान लो ये छोटे छोटे पार्टिकल्स यहाँ पे हैं, ऊपर से प्रेशर लगाऊं तो क्या होगा, ये सारे जो बड़े वाले पार्टिकल्स हैं वो तो अपनी जगह पे रह सकते हैं, लेकिन जो छोटे वाले पार्टिकल्स हैं, ये जो पोर स्पेस है यानी जो पार्टिकल्स के बीच में जो स्पेस है ये वाला जगह, वहाँ पे क्या हो जाएगा, वहाँ पे चला जाएगा और जितने भी हमारे जो पोर्स हैं उनको कवर कर देगा। और इसी कवर होने की वजह से जो हमारे पोर्स हैं, जिनमें जनरली अगर हम देखें तो जो छोटे छोटे पोर्स होते हैं वो सारे भर जाते हैं छोटे वाले सॉइल पार्टिकल यानी क्ले मटेरियल से। और जब एयर पोर्स या फिर वाटर पोर्स, जहाँ पे वाटर एयर प्रेजेंट है, अगर वहाँ पे जो स्पेस है यानी पोर स्पेस जो है उसको अगर सॉइल के पार्टिकल ही अगर ऑक्यूपाई कर लेते हैं तो हमारे वहाँ पे मॉइस्चर कंडीशन अगर हम बात करें, सॉइल मॉइस्चर जो है वो कम हो जाएगा और सॉइल एयर जो है वो भी कम हो जाएगा, ठीक है। और हम जानते हैं रूट जो है प्लांट का वो एयर वाटर मिनरल सारा सॉइल से एब्जॉर्व करता है, और वाटर अगर सॉइल में नहीं होगा तो हमारा डेफिनेटली जो प्लांट है वो मर जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे मैंने एक पॉइंट लिखा हुआ है, that is the delicate soil pores are easily crushed, decreasing their capacity of water and air movement and hindering their root growth. कहने का मतलब है जो डेलिकेट यानी छोटे छोटे जो पोर्स हैं वो ईजिली उनको क्रश किया जा सकता है। मतलब उसके ऊपर में अगर किसी ने मान लो कि कोई लूज सा सॉइल है या फिर ऐसा सॉइल है जिसमें सॉइल पोर्स छोटे छोटे से हैं, उनको ईजिली हम क्या कर सकते हैं, बंद कर सकते हैं, थोड़ा भी ऊपर से अगर हमने प्रेशर बढ़ा दिया देन, ठीक है, जिससे क्या होगा, वाटर एंड एयर मूवमेंट जो होगा वो हिंडर हो जाएगा, रूट ग्रोथ जो होगी कम हो जाएगी। ठीक है, अब इसमें भी बात करें कि सॉइल भी तो अपने डिफरेंट टाइप का होता है, वेट सॉइल, ड्राई सॉइल, ठीक है, कोर्स सॉइल, ठीक है, तो बहुत सारे टाइप के सॉइल्स हैं। तो वेट सॉइल जो है ना पार्टिकुलरली बहुत ज़्यादा वल्नरेबल होता है। अब वेट सॉइल क्यों? क्योंकि ये जो सॉइल के पार्टिकल है ना उनको क्या करता है, वाटर जो होता है वो लुब्रिकेशन प्रोवाइड कर देता है। ठीक है, क्या लिखा हुआ है, because the water lubricate the soil particle and loosens the binding agent. जो बाइंडिंग एजेंट प्रेजेंट है सॉइल में उनको क्या कर देता है, लूजन कर देता है, जिस वजह से क्या हो जाएगा, जो हमारा सॉइल है वो कॉम्पैक्ट ईजिली हो जाएगा। Soil particles slip between the larger particles, यानी अब कौन से सॉइल पार्टिकल, यहाँ पे देखो स्मॉल जो सॉइल पार्टिकल है वो कहाँ चले जाएंगे, लार्जर पार्टिकल के बिटवीन में चले जाएंगे, क्योंकि मैंने जब जस्ट बताया कि जो बड़े पार्टिकल हैं, ठीक है, वो उनके बीच में जो स्पेसेस हैं that is the pore spaces, उसमें छोटे छोटे जो पार्टिकल हैं वो क्या कर सकते हैं, स्लिप कर सकते हैं और फिलिंग द पोर्स, वो पोर्स को फिलअप कर देंगे। Loose soil will compact more than tight soils. अब जो लूज सॉइल है उनका कॉम्पैक्शन बहुत ईजिली हो जाता है। ठीक है, आई होप आपको ये जो बेसिक कॉन्सेप्ट है सॉइल कॉन्सेप्शन, सॉइल कॉम्पैक्शन का, ये समझ में आ गया होगा। ठीक है, अब देखिए, and the soils that have broad range of particle size can be more severely compacted than more uniform soils. अब मान लीजिए जिन पार्टिकल का साइज यूनिफॉर्म है, उसमें कोई पार्टिकल छोटा नहीं है, कोई पार्टिकल बड़ा नहीं है, तो उनमें जो पोर साइज भी होगा बहुत यूनिफॉर्म होगा। ठीक है, अब मैं एग्जाम्पल के तौर पे आपको, मैं बहुत यूनिफॉर्म तो बना नहीं पाऊंगा हाथ से, लेकिन हाँ अगर मान लो सारे पार्टिकल एक ही साइज़ के हुए, ठीक है, सारे पार्टिकल एक साइज़ के हुए, तो इनके बीच का जो पोर स्पेस है वो इतना होगा कि जो मेन पार्टिकल है वो तो स्लिप नहीं कर सकता इसके अंदर में। तो जब सॉइल पार्टिकल जो है ना यूनिफॉर्म साइज़ का होता है तो इनमें सॉइल कॉम्पैक्शन कम होता है, लेकिन अगर सॉइल पार्टिकल्स का साइज़ का रेंज अगर होगा तो वो बहुत ईजिली स्लिप कर जाएगा, जो पोर स्पेसेस हैं वहाँ पे छोटे पार्टिकल्स होंगे वो पोर स्पेसेस में स्लिप कर जाएंगे, जिसकी वजह से सॉइल कॉम्पैक्शन ज़्यादा होगा। ठीक है, अच्छा, compaction depends not only on the amount of pressure exerted. ऐसा नहीं कि हमने ज़्यादा प्रेशर लगा दिया, <clears throat> ऐसा नहीं है कि अगर हमने बहुत ज़्यादा प्रेशर लगा दिया सॉइल के ऊपर में तो सॉइल कॉम्पैक्ट हो जाएगी, सिर्फ एक ही फैक्टर नहीं है, but also on the duration, frequency of exertion. कितना देर तक, मान लो कम प्रेशर ही ज़्यादा टाइम तक भी अगर लगता है तो वो क्या हो जाएगा, सॉइल कॉम्पैक्ट हो जाएगा। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर समझना, जैसे सॉइल है, ठीक है, एक हम नॉर्मल फील्ड में बात करते हैं, आप आपने देखा होगा हिंदी में जिसको मेड़ कहते हैं, मेड़ पे इंसान बहुत रेगुलर चलता है, ठीक है, मेड़ बनाता है ताकि हम One end of the field से दूसरे एंड ऑफ द फील्ड तक जाएं, ताकि हमें क्रॉप्स को, क्रॉप जो है वो डैमेज ना हो, ठीक है। तो आप जब ध्यान दोगे तो जो मेड़ होता है उस पर जब इंसान चलता है, ऐसा तो नहीं कि बहुत भारी भारी वजन चल रहा है, हाँ ह्यूमन वेट जो है वो ज़्यादा ही भारी है, लेकिन कहने का मतलब ऐसा ट्रैक्टर जैसा तो नहीं है कि ट्रैक्टर का वजन हमारा तो नहीं है, हमारा body weight as compare to tractor कम है, लेकिन रेगुलर चलने की वजह से आपने मेड़ देखा है उसकी मिट्टी कितनी कॉम्पैक्ट हो जाती है, ठीक है। इवन बारिश आने के बाद भी जो मेड़ है वो टूटता नहीं है, ठीक है। मतलब जो वाटर पार्टिकल है वो उस मेड़ में, यानी जो बाउंड्री है फील्ड की, उसको क्रॉस नहीं कर पाते हैं, यानी सॉइल इतना कॉम्पैक्ट हो जाता है कि उसके पोर साइज एकदम डिक्रीज कर जाते हैं। सो, कहने का मतलब यह है कि जरूरी नहीं है कि आप ज़्यादा प्रेशर, लेकिन अगर कम प्रेशर भी लंबे ड्यूरेशन तक अगर फ्रीक्वेंसी बहुत जल्दी जल्दी प्रेशर लगाओगे, कम कम प्रेशर भी, तो भी सॉइल कॉम्पैक्शन हो जाता है, ठीक है। अब देखो इंपॉर्टेंट एक और चीज़ है कि सॉइल प्रेशर जो है वो डेप्थ के साथ कम होता है। जैसे जैसे हम सॉइल के ऊपर में जैसे बात करते हैं, सॉइल के ऊपर में नीचे जैसे मान लो कि हमने प्रेशर लगाया on the surface of the soil, ठीक है, तो जैसे जैसे नीचे की तरफ वो प्रेशर बढ़ेगा ना तो डिक्रीज कर जाएगा। तो देखा क्या जाता है कि अप टू अगर हम बात करते हैं तो जनरली जो सॉइल कॉम्पैक्शन है वो फोर टू फाइव इंच जाते जाते क्या होता है वो कंप्लीट कम हो जाता है, यानी ज़्यादा से ज़्यादा सॉइल कॉम्पैक्शन कहाँ होता है, फर्स्ट फोर टू फाइव इंचेस में ही ज़्यादा देखा जाता है, ठीक है। यहाँ पे एग्जांपल दिया हुआ है कि heel of the shoe exerts force per unit area equal to that of the heavy equipment. मतलब जितना हैवी इक्विपमेंट प्रेशर जनरेट करता है या फिर लगाता है, उतना ही प्रेशर कौन लगाता है हमारा, या फिर कह सकते हैं उससे ज़्यादा प्रेशर हमारा कौन लगाता है, एक हमारे जूते का हील, ठीक है। आई होप ये वाला जो पेज है आपको सॉइल कॉम्पैक्शन का ये समझ में आया होगा। Moving to the next page, that is soil compaction is easier to prevent than remedy. मतलब सॉइल कॉम्पैक्शन को प्रिवेंट करना ज़्यादा ईजी है देन रेमेडी। अगर सॉइल कॉम्पैक्शन हो गया तो आपको पता ही है आपको क्या करना पड़ेगा, हार्ड पैंस बने होंगे उनको लगातार प्लो करना पड़ेगा, यानी उनकी बार बार खुदाई करनी पड़ेगी, सॉइल पार्टिकल्स को वापस से लूजन करना पड़ेगा, तोड़ना पड़ेगा। तो इसमें खर्चा भी ज़्यादा, एफर्ट भी ज़्यादा। इट्स बेटर कि हम सॉइल कॉम्पैक्शन को क्या करें, प्रिवेंट करें, ताकि ना कि हम रेमेडी उसका ढूंढें, ठीक है। Avoiding cultivation in the wet soil, सबसे बेस्ट तरीका क्या है, हम वेट सॉइल में कल्टीवेशन जो है वो बंद कर दें या फिर कम कर दें, अवॉइड करें, जिसकी वजह से जो वेट जो वेट सॉइल में बेसिकली क्या हुआ, वेट सॉइल में अगर आप क्रॉप लगाते हो तो मिट्टी के क्लॉट्स बनते हैं, तो वो क्लॉट्स जो होंगे सारे क्या करेंगे, जो जो मिट्टी है उसको हार्डन कर सकते हैं ऑन ड्राई, जब वो ड्राई होगा तो, ठीक है। Light weight vehicles with large smooth low pressure tyres compact the soil less than heavy vehicles. Obvious सा बात है, जिनके फ्लैटेन टायर होंगे, मतलब बड़े बड़े जो चौड़े से टायर जिनके होते हैं जो गाड़ियों के, वो हम जानते हैं ना नॉर्मल अगर हम प्रेशर का फॉर्मूला देखें तो प्रेशर क्या होता है, फोर्स ठीक है, डिवाइडेड बाई एरिया। मतलब आप सेम फोर्स ही लगा रहे हो, लेकिन अगर एरिया कम है तो प्रेशर ज़्यादा लगता है। जैसे आप देखो, जब हमें इंजेक्शन दिया जाता है तो हमारे स्किन पे बहुत हल्के से ही हम निडल को इंसर्ट करते हैं हमारे स्किन में, ठीक है, और अब आप उसी चीज़, उसी स्किन को आप फिंगर से उतना ही प्रेशर लगाओ तो फिंगर जो है हमारे स्किन के अंदर में नहीं जाएगा, लेकिन जो निडल है, जो इंजेक्शन है वो अंदर चला जाता है, क्योंकि उसका जो निडल का जो आगे का surface area that is very small, और सरफेस एरिया जब कम होता है तो प्रेशर बहुत ज़्यादा लगता है। तो वही बोला जा रहा है कि जब टायर जो है ज़्यादा फ्लैट होगा, ज़्यादा चौड़ा होगा, तो उसका सरफेस एरिया ज़्यादा होगा, एरिया ज़्यादा होगा तो सॉइल के ऊपर प्रेशर कम लगाएगा, ठीक है। आई होप ये जो पार्ट है आप इसको पढ़ जाना, वीडियो को यहाँ पे पॉज करके इस पैराग्राफ को पढ़ जाओ। मैंने इसको पढ़ा है और जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें मुझे लगी थी मैंने यहाँ पे मार्क कर दी है। बाकी आप ये छोटा सा एक पैराग्राफ है इसको पढ़ जाओगे, ठीक है। आई होप आपको जो soil compaction का जो कॉन्सेप्ट है वो समझ में आया होगा। नेक्स्ट और जो आज का लास्ट टॉपिक है इस लेक्चर का, that is the root system. Root system क्या होता है? root system बोलूँ या फिर रूट इकोसिस्टम बोलूँ, ठीक है, that is the similar thing, ठीक है। अब देखो root system में अगर हम बात करें तो a healthy root system serves multiple functions for the trees, ठीक है। अब अच्छा root system जो है बहुत सारा फंक्शन प्रोवाइड करता है, फिर बहुत सारे यूजेस हैं उसके एक ट्री के लिए। जैसे it collect water, minerals from the soil. Obvious बात है कि सॉइल मॉइस्चर जो है इसके उससे वो वाटर कलेक्ट करता है रूट हेयर से और मिनरल्स को भी कलेक्ट करता है। स्टोर न्यूट्रिएंट्स, वो न्यूट्रिएंट को स्टोर करता है। Anchor the tree, anchor the tree कहने का मतलब है कि वो सॉइल से ट्री को बाइंड करके रखता है ताकि जो स्ट्रॉन्ग विंड्स हैं या फिर किसी मैकेनिकल प्रेशर से या फिर फोर्स से प्लांट को डैमेज ना हो, गिर ना जाए, उससे भी उसको बचाता है। तो हमने अगर देखा तो क्या कर रहा है, प्रोटेक्ट कर रहा है, एंकरिंग कर रहा है, स्टोर कर रहा है न्यूट्रिएंट्स को, मिनरल्स को एक्सेप्ट कर रहा है, फिर खींच रहा है प्लांट के लिए, एब्जॉर्ब कर रहा है और वाटर को एब्जॉर्ब कर रहा है, ठीक है। Fibrous roots are primarily responsible for the absorption of water and minerals from the soil. अब देखो दो तरीके का सॉइल पाया जाता है, जो ज़्यादा डेप्थ तक जाता है, एकदम सिंगल रूट जो आता है प्राइमरी रूट अगर डेप्थ तक चला गया और कुछ कुछ उसके छोटे छोटे ब्रांचेज हैं, that is a tap root. इस तरीके का अगर रूट होता है that is a tap root. Fibrous root कैसा होता है, उसमें जो मेन जो ब्रांच है रूट का वो आपको दिखेगा ही नहीं, छोटा सा एक मेन ब्रांच होगा, ठीक है, उसमें बहुत सारे बहुत सारे इस तरीके से फाइब्रस, मतलब आप देखोगे तो रूट, सेकेंडरी रूट, प्राइमरी से सेकेंडरी, सेकेंडरी से टर्शरी, इस तरीके का जो रूट स्प्रेड करता है that is a fibrous root. तो फाइब्रस रूट में रूट हेयर्स ना generally as compare to the tap root system ज़्यादा होते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा जो absorption of water and mineral से कौन करता है, फाइब्रस रूट करता है। They most often grow in the top six inches of the soil. Fibrous root जो है जनरली कहाँ होता है, सॉइल के टॉप फाइव टू सिक्स इंचेस में पाया जाता है। Woody roots provide a framework for anchoring. Woody roots जो हैं यानी जो लेस डेलिकेट, यानी जो ज़्यादा फ्रेगाइल नहीं है, जल्दी टूटते नहीं है, वुडी जो रूट्स हो जाते हैं, जैसे आपने पेड़ में पीपल वगैरह में देखा होगा जो रूट्स जो मिट्टी के ऊपर दिखते हैं वो मिट्टी को बहुत स्ट्रांगली होल्ड करते हैं, ठीक है, तो वो प्रोवाइड करते हैं framework for the anchoring of the tree with the soil, ठीक है, या फिर ground. The support and the weight of the trunk and branches, मतलब कहने का मतलब ये एंकरिंग जो है वो किस तरीके से हेल्प करता है, it support the weight of the trunk and branches including leaves, snow and ice. क्योंकि कई जो अच्छे जगह पे, कहने का मतलब जहाँ पे बहुत कम टेम्परेचर होता है, जहाँ पे स्नो होता है, आइस होता है, वो भी प्लांट के ऊपर गिर जाता है, तो सारे वेट को भी कौन कवर करता है, जो रूट है उन सारे चीज़ों को बियर करता है, ठीक है। Even the wind pressure adds the extra load, मतलब ये जो एक्स्ट्रा लोड पड़ रहा है ना स्नो, आइस और विंड प्रेशर से, उसको भी क्या कर सकता है, सपोर्ट करता है, यानी प्लांट को सपोर्ट करता है ताकि इससे वो डैमेज ना हो जाए, ठीक है। अच्छा, woody roots seldom penetrate the soil deeper than the three feet. जो वुडी रूट्स होंगे ना जनरली जो three feet of the soil है, top three feet of the soil, उसको भी पेनिट्रेट करके नीचे की तरफ चला जाता है। They are not easily seen and structural deficiencies often remains unnoticed until the top of the tree dies back the entire. अच्छा, कहने का ही मतलब क्या है, आप इसको पढ़ जाना। क्या कह रहा है कि रूट जो सिस्टम है उसको बचा के रखना इसलिए भी ज़रूरी है कि रूट जो होता है वो underground part of the plant है और हमें जनरली रूट जो है वो दिखेगा नहीं। जनरली क्या, हम अपने से जब तक हम सॉइल को हटाएंगे नहीं, हम root system को देख नहीं सकते। और root system कहने का मतलब क्या है, एक वर्ड होता है राइजोस्फेयर, ठीक है। राइजोस्फेयर कहने का मतलब क्या होता है, जो दी एरिया या फिर कह सकते हैं ऐसा स्पेस जो कि जस्ट रूट हेयर्स के अराउंड होता है, उसमें soil compaction नहीं होना चाहिए। वो जो इकोसिस्टम है ना राइजोस्फेयर का, वो परफेक्ट होना चाहिए। अगर ये चीज़ें परफेक्ट हैं तो सॉइल जो है या फिर जो सॉइल जो है अच्छे से प्लांट को न्यूट्रिशन प्रोवाइड कर सकता है। माइक्रोब्स भी राइजोस्फेयर में बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब मैं बात कर रहा था कि जो रूट है वो underground part of the plant है, वो हमें दिखता नहीं है, ठीक है। तो अगर रूट का डैमेज इनिशियल डेज में स्टार्ट हो जाएगा तो हमें पता नहीं लगेगा। कब तक नहीं पता लगेगा, जब तक हमारा टॉप टॉप दी ट्री जो है उसका कोई पार्ट या फिर जो कंप्लीट ट्री है वो डाई ना हो जाए या फिर उसमें कोई प्रॉब्लम ना हो जाए। तो इसीलिए इस चीज़ के बारे में हम लोग को बहुत ज़्यादा ध्यान देना होता है कि कहीं पे हम कुछ ऐसी एक्टिविटी ना करें जिससे हमारा जो root system है या फिर रूट इकोसिस्टम है वो डैमेज ना हो। जैसे मान लीजिए कि एग्जाम्पल देता हूँ, जैसे आपको लगता होगा कि हम प्लांट के ऊपर में पानी डाल रहे हैं, ओवर वाटरिंग ना कर दें, रूट इकोसिस्टम खराब होता है। वहाँ पर बहुत ज़्यादा सॉल्टी वाटर ना ना डाल दें, वो भी क्या होता है, वहाँ पर ड्रेन ड्रेनेज जो है कंट्रोल वे में होना चाहिए। बहुत ज़्यादा पानी भी डाल दिया तो भी दिक्कत है, बहुत कम पानी डाल दिया तो भी रूट इकोसिस्टम डिस्टर्ब होगा, ठीक है। तो इन सारी ऐसा कुछ ना डाल दे कि वो हमारे जो रूट का इकोसिस्टम है यानी जो माइक्रोब्स हैं उनको डैमेज करें। तो इन सारी चीज़ों को हम लोग को ध्यान रखना होता है जब भी हम root system के बारे में बात करते हैं, और इन सारी चीज़ों से रूट को प्रिवेंट करना होता है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं रूट इकोसिस्टम में, तो root defects commonly occurs in two forms. अगर हम जनरली देखें तो रूट का जो डिफेक्ट है वो दो फॉर्म में दिखा देखा जाता है। पहला इफेक्ट, अभी इमेजेस आपको दिखाऊंगा, फिगर है अपने पास में। When roots grow in a circle around the root mass is called girdling. मतलब ये आपका रूट है, ठीक है, ठीक है, और एक यहाँ से रूट निकला और ये इसी रूट को, मेन रूट को ही सर्कल कर ले इस तरीके से, तो दिस इज कॉल्ड गर्डलिंग। अब देखो ये ये जो इमेज है ना, the first image that is called root girdling, ठीक है। Roots are girdle pattern growth. तो इसमें क्या होता है कि जो मेन रूट है वो एक दूसरे को क्या कर रहा है, वो सर्कल कर रहा है, सराउंड कर रहा है, that is called root girdling. I hope ये वाला जो पार्ट है आपको समझ में आया होगा। अब हम बात करते हैं इसके बारे में। रूट में also be knicked into a characteristic J hook growth pattern, J like structure बनाता है। किस तरीके से, लाइक दिस। इसका भी इमेज दिखाता हूँ, ठीक है। तो ये दो चीज़ है जिस तरीके से हम कह सकते हैं कि रूट में डिफेक्ट आता है, J, J hook like growth pattern हो जाता है। Improper treatment in the nursery often causes these type of defects. मतलब नर्सरी में ही अगर हमने प्रॉपरली ट्रीट नहीं किया तो ये जो जे हुक और गर्डलिंग है वो हो जाता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ नर्सरी लेवल पे ही होगा, मतलब नर्सरी में अगर हमने नहीं क्योर किया तो मतलब ध्यान नहीं दिया है तो ये चीज़ें ज़्यादा होंगी, ठीक है। गर्डलिंग रूट्स में also occur after the tree planted into the landscape, मतलब जहाँ पे लगाना है वहाँ पे हमने लगा भी दिया है नर्सरी से लाके, उसके बाद भी गर्डलिंग हो सकती है। This happens when root grow around the edges of the planting pit, ठीक है, instead of, instead of out into the, uh, field soil, ठीक है। अगर हम पिट में जब लगाते हैं, नॉर्मल सॉइल में नहीं, तो उस टाइम पे भी ये जो चीज़ें हैं ज़्यादा दिखती हैं, ठीक है। A lack of structural integrity in the root system में occur, uh, may cause the planting to fail early in, in the tree's life और much later, but failure is sure to occur. कहने का मतलब है कि अगर हम लोगों ने, अ, अवॉइड कर दिया, जो सॉइल स्ट्रक्चर है, सॉरी जो रूट स्ट्रक्चर है वो चेंज हो गया है, root system का जो स्ट्रक्चर है वो चेंज हो गया है, यानी गर्डलिंग हो गई है, जे हुक है, पैटर्न है, तो अगर उसको हमने अगर ध्यान नहीं दिया तो कुछ टाइम तक तो चलेगा, ठीक है। मतलब अर्ली स्टेजेस में अगर हम बात करेंगे तो प्लांटिंग फेल कर सकता है, नहीं भी कर सकता है, लेकिन अल्टीमेटली अगर जे हुक या फिर गर्डलिंग हुई है तो डेफिनेटली फेलियर जो है वो होना ही होना है, यानी प्लांट डैमेज होगा और प्लांट एक दिन मर जाएगा, यानी डाई, यानी रूट इकोसिस्टम अगर डैमेज है तो ऑब्वियसली प्लांट की डेथ होनी ही होनी है। I hope ये जो आपको पैराग्राफ है समझ में आया होगा। बात है थोड़ा सा इमेजेस पे, तो मैंने पहला इमेज जो आपको दिखाया दैट इज दी गर्डलिंग। अब जे हुक क्या है, ये इस तरीके के स्ट्रक्चर को बोला है। अब, अब अगर ध्यान दो तो कोई भी रूट ग्रोथ का पैटर्न नहीं है यहाँ पे, ये क्या हो रहा है, इस तरीके से जे लाइक पैटर्न बनाओ, देख रहे हो किस तरीके से। तो ये है, अ, zone where the root defects are commonly found in uh, the grown trees. ये जनरली ट्रीज में हमें इस तरीके का दिखता है, ठीक है। आई होप गाइज आपको आज का लेक्चर समझ में आया होगा, और ये जो टॉपिक था हमारा बहुत ईजी था, that is soil compaction and the root ecosystem और the root system. So guys मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अगर आपको हमारे entomology कोर्स या फिर agronomy कोर्स में आपको पढ़ाई करनी है तो हमारे यूट्यूब चैनल पे वो भी फ्री में अवेलेबल है। बहुत सारे लेक्चर्स हमने प्रिपेयर किए हैं ipm के लिए, Arun Katyan book के हमने एमसीक्यू सीरीज़ को कवर किया है। सो आप हमारे उन वीडियोस को देखो और फ्री में आप अपने स्कूल कॉलेजेस में या फिर अपने कंपटीशन जो आप कॉम्पिटिटिव जो एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो उनको इम्प्रूव कर सकते हो। साथ साथ अगर आपको लगता है कि आप हमारे मॉक टेस्ट को ज्वाइन करना चाहते हो तो आप हमसे हमारे कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो, या फिर आप हमारे वेबसाइट that is जो मैंने पहले पेज पे दिखाया था, आप वहाँ पे भी जाओगे तो आप वहाँ से हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो, या फिर डायरेक्ट उस चीज़ को बाई भी कर सकते हो, that is W W W dot go for agriculture dot com. मैं वापस से बोल देता हूँ कि अगर आपको हमारे entomology या फिर agronomy की लेक्चर देखनी है तो ये जो राइट साइड में आपको जो वीडियो दिख रही है इस पर क्लिक कीजिए, आप हमारे agronomy और entomology कोर्स के प्लेलिस्ट पे चले जाओगे।